तो देखो गाइस, पैंतीस हज़ार रुपये का लैपटॉप मार्केट में चुन पाना इस पॉइंट में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, इम्पॉसिबल टास्क है। एंड यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए यूट्यूब में एन नंबर्स ऑफ वीडियोस देखने को मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी आपको अच्छा खासा लैपटॉप इंक्लूड करके नहीं बता रहा है। तो चिंता क्यों कर रहे हो, मैं हूँ ना। यहाँ पे गाइस ऐसा लिस्ट तैयार किया हूँ जहाँ पे आपको ऑलराउंडर लैपटॉप देखने को मिलेगा। आपको Intel core i three eleven generation के प्रोसेसर से लेकर राइजन थ्री का फिफ्टी थ्री हंड्रेड you देखने को मिल जाएगा। साथ ही आपको eight G B RAM, five twelve G B की S S D, full H D display देखने को मिल जाएगा। मतलब कि एक फुल पैकेज वाला लैपटॉप मिलेगा जहाँ पे आप एक स्टूडेंट हो या फिर ऑफिस वर्क के लिए लैपटॉप चाहिए या फिर नॉर्मल यूसेज के लिए आपको लैपटॉप चाहिए, आप काफ़ी इजीली इनमें सारे काम कर पाओगे। सभी लैपटॉप का buying link is in the description. छोटा सा रिक्वेस्ट करने वाला, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो वही गाइस बात करते हैं इन्हीं लैपटॉप्स के बारे में। सो गाइस शुरू करते हैं और इस लिस्ट में सबसे पहले जो लैपटॉप आ रहा है ये है लेनोवो का V fifteen G two laptop. So guys यहाँ पे A M D Ryzen three का फिफ्टी थ्री हंड्रेड you देखने को मिलता है। अब पिछले साल का, पिछले जनरेशन का A M D Ryzen three का फिफ्थ जनरेशन का फिफ्टी थ्री हंड्रेड you जो प्रोसेसर है ना, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको देता है। एंड यहाँ पे आप काफ़ी अच्छे से अपने सारे काम इसमें कर सकते हो। यहाँ पे नॉर्मल गेमिंग भी आप इसमें आराम से खेल सकते हो। एच डी ग्राफिक्स के ऊपर जी टी ए फाइव आराम से रन कर लेता है ये प्रोसेसर। तो सभी लैपटॉप में आपको जो लगभग लैपटॉप्स बताऊँगा मैं आपको, इनमें यही प्रोसेसर देखने को मिलेगा। बाकी चार जी बी की रैम है, फाइव ट्वेल्व जी बी की एस एस डी देखने को मिल रही है। लेकिन एक प्रॉब्लम है गाइस, यहाँ पे आपको डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है, तो आपको विंडोज़ अलग से करवाना पड़ेगा इसमें। बाकी 15.6 इंच का डिस्प्ले, तो जिसका अट्ठाईस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट के आसपास जिनका बजट है, तो ये लैपटॉप उनके लिए बेस्ट हो सकता है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड किया। वैसे सभी लैपटॉप का बाइंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन के पास पढ़ेंगे तो वो भी लेनोवो की तरफ से आता है। ये है लेनोवो का V fifteen. So guys ये जो लैपटॉप है यहाँ पर भी सेम प्रोसेसर देखने को मिलता है, लेकिन पिछले वाले से थोड़ा इम्प्रूव्ड है, क्योंकि यहाँ पे आपको फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलता है 15.6 इंच का, जहाँ पे आपको एंटी ग्लेयर की कोटिंग देखने को मिल जाती है। तो डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। मल्टीमीडिया कंजप्शन में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाला है। Eight G B RAM, five twelve G B की एस एस डी देखने को मिल जाती है। तो रैम स्टोरेज आपको ऑन पॉइंट देखने को मिलता है। विंडोज़ इलेवन होम देखने को मिलेगा आउट ऑफ द बॉक्स, और एम एस ऑफिस ट्वेंटी ट्वेंटी वन का सपोर्ट देखने को मिलेगा लाइफ टाइम के लिए। लैपटॉप 1.7 केजीज का है, ज़्यादा वे भी नहीं करता है, तो यहाँ पर लैपटॉप का परफॉर्मेंस अच्छा मिलेगा। बिल्ड क्वालिटी भी आपको इसकी अच्छी देखने को मिल जाती है। रैपिड चार्ज टेक्नोलॉजी के साथ में आता है, तो लैपटॉप काफ़ी अच्छा है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में बात करें तो कोई एसर की तरफ से आता है, एसर का एस्पायर थ्री। तो जिनको राइजन वाले प्रोसेसर में इंटरेस्ट नहीं है वो I three eleven generation के पास जा सकते हैं, जो कि इंटेल की तरफ से आता है। तो यहाँ पे eight G B RAM, two fifty six G B की एस एस डी देखने को मिलती है और बाकी स्पेसिफिकेशन आपको सेम देखने को मिल जाता है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से चेक करना आप। वैसे गाइज ये लैपटॉप का लुक आप देखो तो काफ़ी अच्छा है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। यहाँ पे वो काफ़ी लाइट वेट ये लैपटॉप देखने को मिलता है एंड लैपटॉप का बिल्ड क्वालिटी भी आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। कीबोर्ड की क्वालिटी और यहाँ पे टच पैड की क्वालिटी भी अच्छी दी गई है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में बात करेंगे वही गाइस एसर की तरफ से एसर एक्सटेंसा 15। इसके बारे में मैंने आपको बहुत बार बताया। पहले गाइस जब ये लैपटॉप था पिछले साल ये कुछ 41 43,000 रुपीज़ के आसपास सेल हो रहा था, लेकिन अभी 34,000 रुपीज़ हो चुका है इसका प्राइस। लेकिन यहाँ पर अगर आपको लेना कोई अच्छा खासा परफॉर्मेंस वाला लैपटॉप तो आप इसको ले सकते हो काफ़ी ईजिली। सबसे पहले आपको I three का इलेवन जनरेशन देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छी बात है। और साथ ही स्टोरेज के मामले में एट जी बी रैम देखने को मिल जाती है, और क्या चाहिए, और पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिल जाती है, और विंडोज़ 11 होम तो आपको इसमें देखने को मिलेगा ही, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और फुल एच डी डिस्प्ले भी है, तो लैपटॉप में कहीं से भी कोई कमी नहीं है। इसको लेना है तो आग बंद करके ले सकते हो। वैसे जितने भी लैपटॉप बता रहा हूँ मैं वैसे ही बता रहा हूँ कि जिनको आप काफ़ी ईजिली ट्रस्ट करके खरीद सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में बात करें जिनको एचपी ब्रांड में इंटरेस्ट है लाइक मेरी तरह, तो यहाँ पे HP fifteen S E Q two one four three A U laptop ले सकते हो। राइजन थ्री का फिफ्टी थ्री हंड्रेड you देखने को मिल जाता है। लेकिन गाइज यहाँ पे एक रियलिटी चेक बता देता हूँ, राइजन थ्री का फिफ्टी थ्री हंड्रेड you जो प्रोसेसर है ना, ये ऑलरेडी मैंने यूज़ कर रखा है, अभी तक काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है वो मेरे को, एंड यहाँ पे मुझे कोई इशू नहीं आई है। परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी अच्छा प्रोसेसर था ये पिछले साल का, तो यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है आने वाले दिनों में इसको यूज़ करने में, तो इसलिए आप इसको ट्रस्ट करके खरीद सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा सभी लैपटॉप का, बाकी स्पेसिफिकेशन आपको इसमें सेम देखने को मिल जाएंगे, और भी डिटेल्स जाके देख लेना डिस्क्रिप्शन से लिंक में। नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में बात करेंगे इस लेनोवो के ब्रांड की तरफ से इस प्राइस पर बहुत सारा लैपटॉप देखने को मिलता है, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा प्रीमियम साइड का कोई लैपटॉप चाहिए जिसकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह अच्छी खासी देखने को मिले, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी हो, तो लेनोवो का थिंकबुक 15 आपके लिए बेस्ट चॉइस बन सकता है। यहाँ पे वही सेम राइजन थ्री का फिफ्टी थ्री हंड्रेड you देखने को मिल जाता है, फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिलती है। ये लैपटॉप का बिल्ड क्वालिटी आपको बाकी लैपटॉप जो कि मैंने आपको इस लिस्ट में इंक्लूड करके बताया उनसे बहुत बेटर देखने को मिलेगा, ये ट्रस्ट कर लो, क्योंकि यहाँ पे ये लैपटॉप भी मैंने यूज़ कर रखा है एंड यहाँ पे ये लैपटॉप काफ़ी अच्छा काम कर रहा है अभी भी, एंड इसका बिल्ड क्वालिटी आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, नो डाउट, कोई कमी नहीं आएगी। Link is in the description.
तो देखो गाइस, यहाँ पे मैंने आपको सारे लैपटॉप्स बता दिए एंड यहाँ पे सभी लैपटॉप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, सभी लैपटॉप बेस्ट परफॉर्मेंस देते हैं, आप इनको आंख बंद करके खरीद सकते हो। सो बस गाइस आज के लिए बस इतना ही। Video पसंद आए ज़रूर से लाइक कर लो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस मिलता हूँ हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तो टेक केयर, गुड बाय।